हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? और आपके अपने चैनल में आप सबका स्वागत है। राम राम जी। आप सोच रहे हो यहाँ पे किचन में तो कोई नहीं, किसको दिखा रही हूँ? तो मैं ये दिखा रही हूँ, सुबह का टाइम हो रहा है, सारा काम वगैरह फ्री हो गया है और आज है ये बसंत पंचमी का ब्लॉग है और आप सभी को बसंत पंचमी की ढेर सारी शुभकामनाएँ, क्योंकि उस दिन मेरा कोई ब्लॉग नहीं गया था, कल मेरा कोई ब्लॉग नहीं गया था। रीज़न है वो अगले ब्लॉग में बताऊंगी। थोड़ा सा मूड अच्छा नहीं था, अभी क्या बताऊं, कल के ब्लॉग में आपको सारा कुछ दिखाऊंगी और बताऊंगी भी। तो बिल्कुल भी मन अच्छा नहीं था, ना इनका ना मेरा। तो फिर हमने बोला क्या ब्लॉग बना हुआ था, एडिट करने का बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा था। तो उधर मैं पीला ही बना रही हूँ, पोहे बना रही हूँ। स्कूल के टाइम में रिबन लगा के जाते थे, पीला लेके जाते थे, अच्छा लगता था। तो मैंने बोला कुछ पीला बना लूँ। तो फिर यहाँ पे मैं पोहे बना रही हूँ। पोहे को अच्छे से धो लिया है, आलू को भी धो लिया है, एक आलू डाल दूँगी और पोहे को अच्छे से धो के और यहीं नचुड़ने के लिए रख दूँगी, ये बनते रहेंगे। और हाँ, मैं नहा धो ली हूँ, पूजा पाठ कर ली है, उसके बाद ही काम करना स्टार्ट किया है। अच्छा, उधर मैंने कढ़ाई रख दी है और इधर मैं ये सारी चीज़ें कर रही हूँ। कढ़ाई जब तक गर्म हो जाएगी। और सोना मेरे पीछे पीछे आप लोगों को दिख ही रहा है, लगी हुई है। इस सूट की पॉकेट कैसे दिखती है ना, बाहर निकली हुई, पर ये है ना, इसमें सर्दी नहीं लगती है। यहाँ पे राई को मैंने साफ़ करके डाल दिया है, कड़ी पत्ते डालूँगी और आप लोग जैसा भी ये देखते रहिए, देखते रहिएगा। पता है जब कुछ ऐसा उल्टा सीधा होता है ना तो बहुत मूड ख़राब हो जाता है, पर ये होता है ना, होना होता वो होके ही रहता है। तो यहाँ पे मैंने पोहे कड़ी पत्ते डाल दिए और यहाँ पे दूध लेके आ रही हूँ, लेके आ गई हूँ, जो कि मुझे मलाई निकालनी, काफ़ी टाइम से मैंने मलाई निकाली नहीं थी। तो अब मैं मलाई बच्चे सब कोई भी नहीं खाता है, ये देखिए मलाई नहीं खाते हैं, तो फिर इससे बढ़िया घी निकाल लो, वो अच्छा है ना। तो फिर मैंने यहाँ पे मलाई निकाली है, दूध की, दूध रात को गर्म कर दिया था फ्रिज में। थोड़ा सा रात को दूध गर्म करने में आलस आ जाता है, इसलिए ये रह जाती है मलाई, पर नहीं फिर ना बर्तनों में मलाई चिपकती रहती है, कोई मतलब नहीं होता है। तो इसलिए अभी तो मैं ये करूँगी, तब तक मेरे पोहे बन रहे हैं। मतलब लगे हाथ जो आ जाए सामने वो कर लो, नहीं तो फिर दिमाग से चीज़ें निकल जाती हैं। <clears throat> यहाँ पे मलाई निकाल ली है, दूध को साइड से रख दिया है। और देखिए मेरे पोहे बढ़िया बन के खट्टे मीठे वाले पोहे बनाए हैं, बन के तैयार हो। जब भी मैं पोहे <laughs> बनाती हूँ ना, आप लोग बोलते पोहे सादा सिंपल से क्यों रखे हैं, मटर वगैरह डालिए, तो जब मटर होती ही नहीं है, सब्जी वब्जी बना लेते, पर तब भी बहुत अच्छे बने थे, हम बच्चों ने खाए थे। तो लेके जा रही हूँ, चाय नहीं बनाई, ऐसे ही खा लिए थे। नहीं चाय बनाई थी शायद, हाँ बनाई थी, ध्यान नहीं है क्योंकि परसों का ब्लॉग है ना, इसीलिए। पोहे ले लिए, यहाँ पे बच्चों के साथ आ गए खाने के लिए, चाय ले लिए, धुआं निकल ही रहा है। और सोना का ये बैग फट गया है, पर वो इसको छोड़ती नहीं है बिल्कुल भी।
तो यहाँ पे ये देखिए वो क्या कहते हैं, पोए तीनों के लिए लेके आ गई। मैं भी इन्हीं के साथ खा लूँगी। धूप निकली थी काफ़ी अच्छी खासी तो बच्चों के साथ मैंने भी बैठ के खा लिया था। ये आएँगे तो इनके लिए मैंने रख दिया है। आ, मतलब पोए रख दिए ये आने वाले ही थे फ़ोन आ गया था तो फिर मैंने थोड़े से बच्चों के साथ खा लिया। अच्छा लगता है ना बच्चों के साथ खाना। और इसी सहारे से आपके बच्चे भी खा लेते नहीं तो बच्चे नहीं खाते हैं। और वंशिका है जो आलू प्याज ये सब निकाल निकाल के खाती है ऐसे खाती ही नहीं है। पर क्या कर सकते हैं यहाँ पे मैंने चाय ले ली है चाय पी के फिर आगे का काम करूँ। काम सारा ऑलमोस्ट हो गया है अब खाना पीना बनाना है। और मैंने चम्मच नहीं <laughs> लिए है, मैंने हाथों से ही खाना <coughs> सॉरी मुझे हाथों से ही अच्छा लगता है। बच्चों को मैंने चम्मचें दे दिए। ये देखिए, मैं बोल रही हूँ, उधर मत जाओ, चाय फैल जाएगी, इधर बिठाया। और ना ज़मीन पे नहीं बैठे, हम लोग बेड पे ही बैठ गए, क्योंकि ज़मीन का फर्श ठंडा था ना। चटाई ढूंढता, फिर बिछाते, इससे बढ़िया हमने बोला यहीं बैठ जाते। बच्चे नहीं फैलाते और फैला देंगे तो झाड़ देंगे। बच्चे हैं, बच्चे से क्या वो करें। अच्छा यहाँ पे मैंने वो कर लिया और यहाँ पे ये चाय पीने के बाद मैं मकान पे गई थी, मकान पे मैं चाय दे के आई हूँ। और चाय वहाँ पे ले जाते ले जाते ठंडी हो जाती है। एक दिन मैं तेतली लेके गई थी, मैंने कि वहाँ पे रख के आऊँ, फिर वहाँ पे सबने मना कर दिया कि नहीं, यहाँ मत रखे जाओ, ऊँचा नीचा है, टूट कर जाएगी, तो फिर मैं उसको वापस लेके आई। अब रोज़ रोज़ उसको कौन लेके जाए, आप बताइए। तो चलिए ये कर के फिर काम करते हैं जो भी घर का है।
कैसे हैं आप सब लोग और आपका अपने चैनल में आप सबका स्वागत है। मैं आपके साथ बहुत ही हेल्पफुल प्रोडक्ट लेके आई फिर से। तो क्या है क्या नहीं है वो मैं आपको डिटेल में बताऊँगी। ये मार्स का प्रोडक्ट है जो कि हमारे लिए बहुत ही ज़रूरी है। ये बेस्ट क्वालिटी से बना हुआ है, नेचुरल चीज़ें इसमें यूज की हुई हैं। ये किस किस काम आता है ये सब हम आपके साथ पूरा शेयर करेंगे। और पहले हम ये भाई से जान लेते हैं इसमें क्या क्या पड़ा है क्या क्या नहीं, आपको पता ही है, हर वीडियो में बताती हूँ। ये चीज़ें थोड़ा सा मैं भूल जाती हूँ तो मैं भाई से ही, जब भाई होते हैं तभी मैं इन चीज़ों को अच्छे से आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ, क्योंकि भाई अच्छे से समझा सकते हैं। क्योंकि ये चीज़ें ऐसे ऐसी होती है ना, अच्छे से समझ में ना आए तो यूज कैसे करें। वैसे तो बहुत ही नॉर्मल है, कोई इसमें वो नहीं है, सुबह शाम खाना होता है इनको। तो चलिए देखते हैं।
ये हमारा मार्स का है, ये बायोटिन वाले कैप्सूल है जो आप जानते हैं, ये मल्टीविटामिन होते हैं और इसमें सारे अमीनो एसिड्स हैं और आपको पता है अमीनो एसिड्स हमारी बॉडी के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी चीज़ें होती हैं। अमीनो एसिड्स के साथ इसमें सारे टाइप की जो विटामिन्स हैं वो पड़ी हुई हैं। इसके साथ साथ जो इसमें ग्रेप सीड है वो भी पड़ा हुआ है। अभी करता क्या है, आपको पता होगा कि अभी भागदौड़ की ज़िंदगी में हमें जनरल वीकनेस हो जाती है, आपको अच्छी तरीके से भूख नहीं लगती है, जिस कारण से आपको वीकनेस होने लग जाती है, सुस्ती रहती है, आपको ऐसा लगता है कोई काम करने की इच्छा नहीं होती। ये सारे जो सिम्टम्स होते हैं वो कहीं ना कहीं हमें ये शो करते हैं कि हमारी बॉडी में कोई भी छोटा सा माइनर एलिमेंट है वो कम हो गया है। तो इन सारी समस्याओं, चाहे वो वुमेन हो या फिर कोई आदमी हो, चाहे वो वर्किंग लेडीज़ हो, कोई भी हो, इसको दोनों ले सकते हैं, दोनों यूज़ कर सकते हैं।
खाना खाने के बाद इसको एक लेना है और आप एनर्जी के लिए लीजिए।
एनर्जी के लिए।
और आप जब इस कैप्सूल को कुछ दिन खाएंगे उसके बाद आप खुद महसूस करेंगे कि अंदर से एक नई एनर्जी आपको निकल के सामने आ रही है। कोई भी जब प्रोटीन्स की कमी हो जाती है, विटामिन्स की कमी हो जाती है तो वीकनेस वगैरह वो सारी इससे दूर हो जाएगी और बहुत ही इफ़ेक्टिव है, सारी इसमें नेचुरल चीज़ें हैं।
और अंदर से भी इसे खोल के दिखा देते हैं। इस तरीके की डिब्बी के साथ आप लोगों को पता है मैं अभी बीच में बीमार रही तो फिर ये बहुत ही अच्छा है। सुबह शाम खाइए, ज़्यादा नहीं आती, इस तरीके की पैकेजिंग में आता है। ये देखिए, सुबह शाम खाना खाने के बाद खा लेती हूँ तो फिर ये इससे अच्छा मतलब काम करने में ही मन होता है। जब हमें कमजोरी होती है ना, हम काम कर सकते हैं ना, काम करने का मन होता है, तो मैं इसे एक हफ्ता या ऐसे ही कुछ हो गया तो मैं इसे यूज कर रही हूँ। मुझे अच्छा लगा इसीलिए मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। जो भी हम आपको प्रोडक्ट देते हैं ना या दिखाते हैं, पहले हम यूज करते हैं, हमें अच्छे लगते हैं तभी हम दिखाते हैं, नहीं तो हम नहीं दिखाते क्योंकि इतनी बड़ी रिस्क हम लोग नहीं लेते हैं। जो अच्छे प्रोडक्ट होते हैं, बेस्ट होते हैं, वही आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। तो ये मैं भी खा सकती हूँ, फिलहाल तो मैं ही खा रही हूँ, पर मैं इनको अपने हस्बैंड को बोलूँगी वो भी ले, क्योंकि ये बहुत अच्छा है। और कुछ ऐसे ये चीज़ें मैं तो सुबह शाम लेती हूँ, पर ये सारी जानकारी जब आप इसके मेरे थ्रू लोगे तो आपको ये सब पता होना चाहिए, इसीलिए मैं भाई से बोला मैंने आप अच्छे से समझाओ। और कुछ इसमें
अच्छी चीज़ें हैं, बढ़िया चीज़ें लेनी चाहिए भागदौड़ की ज़िंदगी में, मतलब हाँ।
ये तो चाहिए ही चाहिए, इतना तो होना ही चाहिए, क्योंकि आजकल खाने पीने में सब में मिलावट आ रही है। तो अगर आप इसे लेना चाहें तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग चेक कर लीजिएगा, जोर ज़बरदस्ती नहीं है, आपको लगे तो आप लीजिएगा, नहीं लगे तो कोई बात।
अच्छा, यहाँ पे भाई आ गए थे मकान दिखाने के लिए, लेके जा रही हूँ। ये नहीं, ये नहीं गए थे क्योंकि ये थक गए थे, हार थक के काम पे से आए, फिर वहाँ पे गए। तो मैं भाई बंसिका जा रहे हैं, सोना वहीं पे थी, सोना नहीं गई है, सोना पापा के साथ है, हम दोनों ही जा रहे हैं।
नहीं, हमें लग रहा है मकान पे नहीं ऊपर उठा, कितनी तेज चला रहे, धीरे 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 पास में ही जा रहे हैं। घर पे हम इधर बहुत हवा चल रही है कितनी तेज से, मोबाइल गिर गया तो जमीन पे गिरेगा है और खराब हो जाए, वैसे ही खराब हो रखा है। बहुत तेज हवा चल रही पर अच्छा लग रहा है।
और यहाँ पे ये देखिए घर पे आ गए, इसमें थ्री लॉक लगे हुए हैं और मैं आधे घंटे से इसको खोलने में लगी हुई थी, पर घर का लॉक खुल ही नहीं रहा था, खुल ही नहीं रहा था। फिर भाई ने बोला पागल इसके तीन लॉक हैं। और ये मेरे भाई बड़े, मुझसे बड़े हैं, आप लोगों को सबको पता ही है। तो बस ये फिर भाई ने आके खोला, अभी आप खुद देखिएगा। तो भाई देखने आए हैं, फर्स्ट टाइम देखने आए हैं, थोड़ा टाइम मिला तो आ गए, तो फिर अभी बीच में कोरोना भी इतना ज़्यादा हो गया था तो फिर नहीं आ पाए थे। पर एक बात बताऊँ, मेरे भाई की और मेरे हस्बैंड की सोच बिल्कुल भी नहीं मिलती है इनकी, मतलब एक दूसरे की चीज़ें पसंद नहीं आती है और होता है ना ये सब। तो ये देखिए हो गया है, चलते हैं अंदर। वहाँ से होके आ गए थे हम लोग, थोड़ा बहुत ही वीडियो बनाया, ज़्यादा नहीं बनाया क्योंकि भाई से बातें करने में लग गई थी। यहाँ पे आ गई हूँ मैं, सोना के बंसिका की चोटी वोटी बना रही हूँ। थोड़ी देर धूप में आ गई, ऊपर ऊपर बीच वाली जो दीदी है ना वो भी बैठी हुई थी, उनसे बातें कर रही थी, खाना पीना ही बोल रही और वंशिका के बाल गीले थे तो उनसे बातें करती जा रही हूँ और इनकी चोटी बनाती जा रही हूँ। यहीं पे मैं भी अपनी बना लूँगी, फिर चल के खाना पीना बनाएँगे। बाय भाई के लिए वो कर दी और मैं वंशिका को डांट रही हूँ और पता है ये बाल खुले रखती है और इतने उलझ जाते फिर रोती है। तो फिर बोलती है, नहीं मैं चोटी बना के तो मुझे गुस्सा आया। मैंने कि नहीं, चोटी बना के रखना होता है, ऐसे खुले रखते हैं तो देखिए बाल उलझ जाते चोटी बना के रखो, बाल बढ़ते भी हैं और अच्छे भी रहते हैं और ये खुले रखती है, एक दिन याद रखेगी और दूसरे दिन भूल जाएगी। ये होता है तो फिर मुझे गुस्सा आता है और फिर बाल काटो तो बोलती दर्द हो रहा है। बच्चों को चोटी बना के ही रखनी चाहिए। मैं हमेशा चोटी बना के रखती थी, खुद ही बना लेती थी, क्योंकि हम पाँच बहन भाई हैं तो मम्मी इतना सारा कर नहीं पाती थी, बहुत वो होता था। पर वही है, अब यहाँ पे आ गए हैं, ये भगवान ने पता नहीं कैसे रीति रिवाज बना दिए हैं, बेटियों को बच्चों को पाल पोस के इतना बड़ा करो, फिर कहाँ से कहाँ मतलब आ जाते, कहाँ से कहाँ बात लेके पहुँच जाती हूँ ना। पर मैं हूँ अभी देखिए, अभी बात चोटी वगैरह की चली तो कहाँ से कहाँ बात आ गई। और यहाँ पे सभी लोग कैरम बोर्ड खेल रहे हैं, भाई ये सब, ये शाम का टाइम हो गया था, ये कैरम बोर्ड खेलने लगे। मैं नहीं हूँ, मैं अपना खाना पीना बना रही हूँ, पर वीडियो मैंने ही बनाया है क्योंकि ये चारों तो खेल रहे हैं, तो फिर मैंने वीडियो बनाया, मैंने थोड़ा सा आप लोगों को दिखा भी दूँ। ज़्यादा नहीं बना पाया, ज़्यादा टाइम नहीं था क्योंकि भाई को जाना था, आए थे उसी दिन चले गए थे देखे, और मेरा कुछ काम था तो मेरा काम था वो मेरा काम करवा के उसके बाद गए थे, क्योंकि मैं पता है मेरी मेल आईडी थी वो भी मेरी मोबाइल से मैं पासवर्ड भूल गई थी, बहुत कुछ था जो भाई से मुझे करवाना था वो सब किया। फिर मकान देखा, मकान में क्या करवाना क्या नहीं, थोड़ा होता है ना किसी की राय ले लो तो अच्छा लगता है, तो ये सारी चीज़ें थी यहाँ पे। अच्छा मैंने पोए भी बना लिए थे पीले, फिर भाई आए, भाई ने बोला प्रीति कढ़ी बना ले, कढ़ी चावल भी बनाए थे और रोटी भी बनाई थी। यहाँ पे मेरी फुली फुली सी पकौड़ी रेडी हो गई है। इसी वाले तेल में मैं कढ़ी छौंक दूँ, सब कुछ तैयार है, फटाफट से बना लेती हूँ। हाँ, कढ़ी चावल और रोटी तीनों चीज़ें बनाई थी मैंने, मतलब अच्छा खासा ब्लॉग बन गया। ये देखिए लस्सी में सारे मसाले मैंने डाल दिए हैं और भाई को मेरे हाथ की कढ़ी पसंद आती है तो इसीलिए तो ये देखिए इसमें डाल दे रहे कढ़ी पर वो मेथी डाल दी, मैं मेथी से छौंकती हूँ, गाँव में सब मेथी से छौंकते हैं। सूखी मिर्ची डाल दी है, कढ़ी पत्ते शेयर नहीं किए क्योंकि मैंने कई बार तो शेयर की है, तब भी मैंने इसमें भी दिखा दिया। अदरक लहसुन का पेस्ट और ये देखिए कड़ी पत्ते, कड़ी पत्ते अब ये हटा दूँगी, काफ़ी टाइम के हो गए, नए नए कड़ी पत्ते लेके आऊँगी, टिफ़िन में फिर से पैक रखूँगी। अब पैक करके इसमें क्या हुआ, बर्फ़ जम गई है कड़ी पत्तों में, ये हुआ है। तो फिर मैंने बोला अब खुशबू कम हो गई तो दूसरे लेके आऊँगी, आज ही जाऊँगी डाली तोड़ के फिर लाऊँगी। यहाँ पे ये देखिए प्याज अच्छे से भुन जाएगा, फिर इसमें हम अपना जो बैटर तैयार करके रखा है वो डाल देंगे। और इसमें डालिए मैंने सूखी, सूखे धनिए। ये देखिए प्याज कितने अच्छे से भुंज गया है ना। अब इसमें डाल देते हैं जो हमने तैयार किया है वो, और इसको बनने देते हैं। बनने के बाद अभी आपको कढ़ी दिखाएँगे कैसी बनी कैसी नहीं बनी। ये देखिए कढ़ी को फिर इसको बनने के लिए छोड़ देंगे और अभी पतली गाढ़ी आपको सामने आ जाएगी। यहाँ काफ़ी देर बनने के बाद हमारी कढ़ी देखिए कितनी बढ़िया बन के तैयार हुई है और पकौड़ी कितने मोटे मोटे हो गए हैं। आपके सामने कितने छोटे छोटे बनाए और फूल के कितने गुब्बारे जैसे हो गए। और मेरे पकौड़ी बहुत सॉफ्ट बनते हैं क्योंकि मैं बेसन को अच्छे से फेंट लेती हूँ। और उधर मेरे चावल भी बन गए हैं, इसी के साथ ब्लॉग को भी एंड कर देते हैं। और गैस देखिए कितनी ज़्यादा गंदी गंदी हो गई है ना। ये देखिए चावल कुकर में बनाए हैं और रोटियाँ सेकी हैं। अब इनको गर्मा गर्म खा लेते हैं। तो ये था आज पूरा खाना पीला पीला हो गया है और पकौड़ी मैंने फोड़ के भी दिखाई है। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को मेरे ब्लॉग पसंद आएंगे। पसंद आए तो लाइक करिएगा, ढेर सारा प्यार दीजिएगा, नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा चैनल को और शेयर करिएगा और लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। Bye bye, take care.